में और मेरी तनहाई अक्सर ये बाती करते हैं तुम होते तो कैसा होता तुम ये कहते तुम वो कहते तुम इस बात पर हेरान होते तुम उस बात पर कितने हसते तुम होते तो ऐसा होता तुम होते तो वेसा होता में और मेरी तनहाई अक्सर ये बाते करते हैं में रेखा जमाने ने मुझे जी भर के प्यार दिया लेकिन इस रेखा को जिस प्यार की तलाश थी वो तलाश कभी पुरी हुई ही नहीं कई लोग आये, कई लोग गए लेकिन उनमें से एक वो खास थी और हमेशा रहेंगे अमित, मेरी और उनकी प्रेम कहानी जिसका उन्होंने कभी बयान नहीं दिया लेकिन मैं आज तक उनी की यादों के सहरे जी रहे हूँ आज भी हर एक किस्सा याद बनकर मेरे दिल में समाया हुआ है ये बाते 1970 के दोर की त्रेखा फिल्म इंडस्ट्री में 1970 के दोर में इतनी प्रसिद्ध नहीं थी अगर वो सुर्खियों में भी थी तो केवल अपने बोल्ड स्टेट्मेंट के लिए और अलग-अलग हिरोज के साथ चुड़े हुए रिष्टों के लिए वो चाहती थी तो बस एक अच्छा हमसफर जो उसे बेन तहां प्यार करे थी रेखा और जया दोनों अच्छी सहे लिया थी और एक ही अपार्टमेंट में रहा करती थी ऐसे ही एक दिन ये ड्रेस तुम पर काफी जच रही है जया शुक्रिया अमेद अरे जया तुम? अरे रेखा ओ तो ये है वो जनाब जिन्नों ने तुम्हारे दिल में अपनी जगे बना ली है हम? क्या तुम भी रेखा नमस्ते आ मिताप सर मैं आपके बहुत बड़ी फैन हूँ नमस्ते रेखा प्लीज मुझे सर मत बुला जया ने बताया कि तुम और वो अच्छी सहलिया हो इसलिए अपनी सहली के बॉइफ्रेंड को तुम सर केके बुलाओगी क्या? हाँ? हाँ सोथ तो है जया हमेशा मेरी दीदी भाई रहेगी फिर चाहे कुछ भी हो जाए क्यों दीदी भाई? हाँ रेखा तुम चल्दी घर पर मिलती नहीं हो पता नहीं कहागाइब रहती हो लेकिन अब जब मिली हो तो चलो फिनों साथ में मिलकर कॉफी पीते हैं अरे नहीं जया फिर कभी अभी मुझे कुछ काम है इसलिए ओके बाई गॉड ब्लेस यू बोद शुक्रिया रेखा ध्यान से जाओ जया और अमित दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और दोनों ने अपने परिवार की सेहमती से 1973 में शादी भी कर ली शादी के ठीक एक साल बाद उनी एक प्यारिसी बेटी हुई जिसका नाम शुटा रखा गया अरे मेरी गुडिया रानी वेसे अमित इसकी नाग बिल्कुल तुम पर गई है देखो तो बिल्कुल सही कहा आपनी जी शुटा के आने से अमित के माता पिता हरी वन्शर ते जी बहुत खुश थे सब कुछ अच्छा चल रहा था वही रेखा भी अपनी मा पुश्पा वले और सारे भाही बेहनों के साथ रहा करती थी फिर साल 1976 में एक सुबह अरे क्या हुआ रेखा तुम इतनी चिंदा में क्यों लग रही हो अरे अम्मा वो ना मुझे अमिता बच्चन के साथ फिल्म उफर हुई है द अमिता बच्चन जया के पती क्या अरे मैं जानती हूँ से आज के दोल का सबसे बड़ा स्टार है वो मैं तुझे बता नहीं सकती बेटा कि आज मैं कितनी खुश हूँ बदाई हो बेटा शुक्रिया मा फिल्म का नाम दो अंजाने है और अगले हफ्ते से ही शूटिंग शुरू होने वाली है क्या बात है लेकिन अम्मा मुझे ना बहुत कप्राट मेसुस हो रही है मतलब अमित एक पेड़ की तरह है और मैं उस पेड़ का बस एक पन्ना हूँ मैं उनके सामने अक्टिंग कैसे कर पाऊंगे अरे सब कुछ अच्छे से हो जाएगा देखना तू मेरा और उपर वाले का अशिर्वात है ये तेरे साथ हाँ मा शुक्रिया पुष्पावली भी साउट की एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस थी और रेखा उसकी और जेमिनी गनेशन की नाजायज उलाद थी जेस कारण रेखा को पिता का प्यार कभी मिला ही नहीं एसे ही एक हफता बीच चाता है और रेखा और आमित दोनों एक दूसरे को दो उन जाने के सेट पर मिलते हैं शुटिंग होती है और इस बीच में उन दोनों को एक दूसरे के प्रति एक अलग सा महसूस होने लगता है आउच अरे क्या हुआ रेखा तुम ठीक तो हो ना हाँ मित खुश तिनों पहले मुझे इसी हाथ पर हलकी सी चोट लगी थी और अब वापस वही पर ठेस लग गई क्या तुम भी रेखा जरा ध्यान दिया कोरो ना हाँ मित वेसे चया केसी है अब तो वो दूसरी बार मा बनने वाली है ना आ रेखा वो ठीक है अब बस कुछी महिनों की बात है फिर हमारी दूसरी संतानिस दुनिया में आ जाएगी लेकिन काफी टाइम हो गया है तुम उससे मिलने क्यों नहीं आई मैं भी अपनी सिंदगी में थोड़ी उल्ची हुई थी वैसे मैंने उससे बात की थी बीच में पर अब उससे मिलने भी वाली हूँ चलो अच्छा है तुम से मिलकी उसे और अच्छा लगेगा आखिर तुम दोनों की पुरानी दोस्ती चुठेरे आओ अमित वो तो है शूटिंग के दोरान रेखा को अमित के काम को देख कर काफी प्रेर ना मिलती है पर वो अपने आप पर भी ध्यान देना शुरू कर देती है अपनी सेहर अपनी सुन्दरता और अपने काम को वो काफी बहतरिन तरीके से ठीक करती है वक्त के साथ साथ अब रेखा और अमित दोनों के दिलों के तार चुड़ने लगते है और ऐसे ही एक दिन लाइट्स, कैमेरा, एंड एक्षन रेखा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ क्या तुम मुझसे प्यार करती हूँ आमिद, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, ना चाने ये प्यार कैसे, और कब और क्यू हुआ, लेकिन अब जो भी हो, बस तुम ही हो, वो इस दिन रेखा और आमिद, दोनों सीन में डायलोग नहीं, बल्कि असल में अपने दिलों का हाल पया करते हैं, कट, अरे ये क्या है रेखा, तुम्हें ये कहना था, कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती, लेकिन तुमने कुछ और ही कह दिया, इसा क्यू किया तुमने, और तुम्हारा ध्यान का अपर है, ओ नो, मुझे माफ कर दीजे सर, लेकिन अगले टेक में मैं ध्यान दूंगी, और ऐस तीन शुटिंग के बाद, रेखा, तुमने आज जो सीन में गलती से कहा, वो सच में तुमने गलती से कहा, या वो बात तुम्हारे दिल से निकली थी, तुम सच सुनना चाहते हो, अमित, आ रेखा, आमित, वो बात दिल से निकली थी, मैं सच में तुमसे प्यार करने लगी हो और मुझे माफ कर दो ये हिसास में अपने दिल में दबा कर नहीं रख सकती रेका मेरी आखो में देखो सच कहूं तो जो बात मैंने भी सिन करते वक्त कही थी वो बात भी मेरे दिल से ही निकली थी क्या आ रेका I love you और मैं भी तुमसे प्यार करने लगा हूं लेकिन अमेद तुम जया के पती हो दो बच्चे के बाप पनने वाले हो और शादी शुदा होने के बावजुद भी नहीं नहीं ये चूट है और तुम चूट बोल रहे हो तुम जया से बेशुमार प्यार करते हो और मैंने अपनी आखो से देखा है तुम दोनों के प्यार को आये सच हे रेखा कि मैं जया से प्यार करता था लेकिन अब वो प्यार प्यार नहीं रहा पता नहीं क्यों लेकिन अब वो शादी में बस मुझे अपनी जिम्मेदारी ही दिखाई देती है एक पती और एक पिता होने की जिम्मेदारी और कुछ नहीं मुझ पर भरोसा करो रेखा, मैं तुम्हारे प्यार में पागल हो चुका हूँ अमेशा से मैंने प्यार में ठोकर ही खाई है और जिन्दगी में हर रिष्टे में मुझे दोका मिला है सिवाए मेरी मा के लेकिन पहली बार, किसीने मुझे दिल से प्यार किया है इतनी मुश्किले होने के बावजुद भी किसीने मुझे स्विकारा है शुक्रिया अमित रेखा और अमित दोनों एक दुसरे के प्यार में उधी तरे खोचुके थे और अब वो दोनों एक दुसरे को चुप चुप कर मिलने लगते है हम ये कहा चा रहे है अमित और किसी ने हमें साथ में देख लिया तो नहीं रेखा घबराओ मत कोई भी हमें देख नहीं पाएगा तोकि ये मेरे करिबी दोस का बंगला है और अब से हम यही मिला करेंगे ठीक है अमित जैसा तुम कहो वक्त बित्ता गया और उन दोनों का प्यार और के रहा होते गया वही नौ महिने पूरे होने पर जैया और अमित को एक बेटा हुआ इसका नाम बाद में अभिशेक रखा गया दो अंजाने रिलिस हुई और उसकी तरक्की के बाद फिल्म इंडस्ट्री में रेखा और अमित को सूपर हिट जोडी के नाम से जाना गया फिर एक दिन आज इतने लंबे समय के बाद अमित और में बाहर घुमने जा रहे है ऐसी जगे जहां हमारे आसपास के वल पेड़ पोदे और ज़रने ही होंगे और कोई नहीं आनी वाले पास तिन मेरे सिंदगी के सबसे यादकार दिन होने वाले हैं क्योंकि ये ट्रिप हमारी पहली ट्रीच्चु होगी लेकिन लेट होने पर जब रेखा अमित को कॉल करती है तबी शुकर है तुमने फोन उठा लिया पिछले दो कंटों से मैं तयार होकर बेटी हूँ अमित आहां रे गए तुम तुमने तो कहा था कि मैं निकलते वक्त तुम्हें फोन करूँगा और तुम सीधे मुझे तुमारे दोस्के बंगले पर मिलना लेकिन अब तो तुम्हें घर पर ही हूँ अमित अबिशेक की तब ये थोड़ी खरापसी हो चुकी है इसलिए जया और बाबुजी ये कह रहे है कि मैं उसके पास ही रुको या ए बगवान कोई बात नहीं अमित तुम तुम अबिशेक का ध्यान रखो क्योंकि इस वक्त तुम्हारा उसके पास होना बहुत सुरूरी है हाँ रेखा तुमने सही कहा और मेरी मुश्किल को समझने के लिए शुक्रिया रेखा ओफो अमित क्या तुम भी लेकिन कॉल कट करने के बाद रेखा के आखों से आसु बहने लगते है कितने आर्मान सुजाई थे मैंने हर बार हमें चुप चुप कर डर डर कर मिलना पड़ता है खुल कर बाते करने वाली थी मैं हमें एक साथ काना काते गाना गाते मैं एक बीवी के तरे तुम्हें सुबह उटाती और तुम्हें चाय देती क्या आलम होता वो अगर हम पाश दिनों के लिए वहाँ जाते खेर आज नहीं तो कल सही मुझे ये बात समझनी ही होगी वो अब दो बच्चों का पिता है और उसका अपना ये परिवार भी है रेखा ने खुद को समझाया और खुद ही अपने आसू पोचने लगी फिर कुछ दिनों बार अचानक से उन दोनों के चुपकर मिलने की खबरे सुर्खिया पट औरने लगी और सभी लोग ये सोचने लगी कि आमित और रेखा दोनों का अफेर शुरू हो चुका है और ये सब जब अमित के घरवालों ने पड़ा तभी ये सब क्या है अमित अकबार में साफ साफ लिखा गया है कि कुछ मीडिया रिपोर्टर्स ने तुम्हें और रेखा को चुपकर मिलते हुए देखा है वो भी ऐसे वेसे तरिकों से नहीं बल्कि एक गर्फ्रेंड और बॉइफ्रेंड की तरह क्या इसलिए तो ज्यादातर समय बाहर ही रेता है जबसे दो अंजाने में तुने उस रिखा के साथ काम शुरू किया है तेरा तो घर पर ध्यान ही नहीं रहा और अब भी नहीं है अरे दो बच्चों के बाप बंचुकी हो तु और ये सब करते हुए तुम्हें शोभा देता है क्या ओ गोड जया आप दोनों ये सब क्या कह रही हो अरे मैंने उस लड़की से ठीक से बात तक नहीं की है तो मैं उससे चुपके कैसे मिलूंगा ये सब मिडिया वालों की चाल है दर्शकों का ध्यान अपनी तरफ करने के लिए बाउजी बाउजी आप तो मुझ पर विश्वास कीजिए शायद अमित सही कह रहा है आए दिन मिडिया वाले यही करते है अमित की आलावा और ऐसे कई सारे अभीनेता और अभीनेतरिया है जिनके नाम उनके कोस्टार के साथ जोड़े गए है पर अब दो अंजाने के बाद अमित और रेखा की जोड़ी सूपरिट हो चुकी है इसलिए मिडिया को अच्छी तरह से पता है कि इनके नाम से कुछ मिर्च मसाला लगा कर आर्टिकल चापेंगे तो बवाल तो होगाई होगा आजया मैं सच के रहा हूँ प्लीज मुझ पर भरोसा रखो ठीके अमित भगवान करे ये खबर सच ना हो खेर श्वेता की स्कूल में कल एन्यूइल डे है और हम दोनों को वहाँ पर जाना होगा आजया हम दोनों पक्का जाएंगे इस तरह अमित घर पर हो रहे चगडे को संभाल लेता है वही रेखा के घर पर रेखा ये सब में क्या पढ़ रही हो ओर अमित ये सब सरासर चूठे मा अब मिडिया वाले कैसे होते हैं ये तो आप चानती ही हो ना आप बेटा में जानती हो लेकिन फिर भी मैं इतना ही कहूंगे कि जो गलतिया तुने अपने अकित में की है उन्हें फिर से मत दोहरा और अपने करियर पर ध्यान दे बाकी सब के लिए पूरी जिंदगी पड़ी है हा मा मैं समझ कई फिर 1978 में आई फिल्म गंगा की सोगन की शुटिंग के दोरान ब्रेक टाइम में दो क्रू मेंबर्स आपस में बतिया रहे होते हैं अरे तु बिल्कुल सही कह रहा है ये रेखा तो अमित के साथ काम करने के बाद ही हिट हुई है पर अब उसका सहारा लेकर आगे जा रही है वही तो उसे बाकी आदमियों की तरह ही अपने प्यार के जाल में फसाईगी वो बस सबका घर तोड़ने में माहिर है बेशरम कही कि अरे आज की तारिक में वो अमित की बिना कुछ भी नहीं है लेकिन उनकी ये सारी बाते अमित सुन लेता है और उसे हद से ज़्यादा गुसा आ जाता है उन दोनों की इतनी हिम्मत उनने रेखा के बारे में ये सब कहा भी कैसे फिर अमित उन दोनों आत्मी अको बड़ी ही बेहरेमी से मारता है और सभी अमित का ये रूप टेक कर हेरान रही जाते है क्योंकि उसका गुसा किसी मामुली दोस की तरह नहीं बल्कि एक आशिक की तरह निकल रहा था अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूले और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन दबाना ना भूले अरे आध्या बेटी अभी तो खाना बनाना सीख ले अरे तेरी अब शादी होने वाली है एसे में तुझे अगर खाना बनाना नहीं आया तो तुझे काफी दिक्कत होगी अपने ससुराल में ओफो मा सुबे हुई नहीं कि शुरू हो गई आप अरे मेनी आपसे कई बार कहा है मैं चार से पाश दिनों में सीख जाऊंगी सब कुछ अरे ओ अकल की अंधी चार से पाश दिनों में तेरे पिता जी ने सिखा था क्या खाना बनाने को खाना बनाना ही कोई दो मिनिट मैगी निउडल्स नहीं जो पानी डाला, उबाला और बन गई मैगी अरे मा मैं के रही हुँ ना मैं सब कुछ सीख जाऊंगी अभी आप मुझे टीवी देखने दो और हाँ थोड़ी देर में मेरे लिए सैंड़िच पना देना वो खाने का अभी मेरा बहुत मन कर रहा है काम की न काच की दुश्मन नाच की ए उपर वाले मेरी बेटी को सदभुध्य दे दे सुमन आध्या को कई बार खाना सिखाने के बहुत कोशिश करती है लेकिन हर बार आध्या उसे टालती ही रहती है फिर एक दिन अचानक से आध्या को देखने के लिए जतिन नाम का लड़का अपनी मा के साथ आता है और उस दिन खाना सुमन ने ही बनाया होता है अरे उबा, क्या स्वादिष्ट खाना बना है? तुमने इसे बनाया अध्धा बेटा? अ, हाँ अंटी जी, मैंने ही बनाया है ये खाना, बहुत कुब बेटा, अरे मुझे तो ऐसी ही बहुँ चाहिए थी, जो सुन्दर और हुन्हार के साथ साथ, अच्छा खाना भी बनाती हो, क्यों जतिन बेटा? आ मा, वाकई में, सारे पदार्थ काफी कमाल के बने हैं, शुक्रिया जतिन, शुक्रिया अंटी, सुमन बेहन, अमारी तरफ से तो हाँ है, अब आप लोग बताईए, अमारी तरफ से भी हाँ ही है, आध्या और जतिन की जोड़ी खूब चचिगे, इस तरह दोनों का रिष कहा, कि वो खाना तूने बनाया है, जबकि सारा खाना तो मैंने बनाया है, अरे मा, अगर मैं उन्हें बता देते, कि खाना मैंने नहीं आपने बनाया है, तो वो लोग रिष्टा पक्का ही नहीं करते, साफ साफ देख रहा था, कि माली नी अंटी कितने पुराने खयालो वा लेगा इतनी ज्यादा सेल्डी है और इतने अच्छे एरिया में बड़ा सा घर उपर से वो कितना हैंडसम दिखता है इसलिए मैंने चूट बोला माँ अरे बेवकूफ लड़की अब जब तेरी शादी हो जाएगे तब तू क्या करेगे एसे बनाएगी हुब हुब मेरी तरह खाना उस सबकी चिंता मत करो माँ अजार बार कहा है मैंने आपको में एक हाफ्टे के अंदर सीख जाओंगी सब कुछ यूटूब पे तो कितनी सारी रेसिपीज रहती है वहीं पे देखकर मैं सब कुछ बना लूँगी आध्या की बाते सुनकर सुमन अपना सीर पकड़ ल लेकिन तभी बगवान जी ये में काफ अस गई इतनी गब्राव तो मुझे दसवी बारावे की बोर्ड एक्जाम में भी नहीं हुई थी जितनी के अभी इस पहली रसोई की रसम में हो रही है मैंने ग्यास तो आन कर दिया है पर ये खाना अभी मुझसे बन ही नहीं रहा ज अरे मा मैंने छोले बनाए है लेकिन ये तो एकदम गटिया बने है मुझे बोर्टर लग रहा है मा एक से देड़ गंटे में माजी और जतिन आने वाले हूंगे अब मैं क्या करूं मा हे भगवान मैंने तो तुझे पहले ही कहा था कि खाना बनाना पहले ही सीख ले अभी रुख जा मैं वहाँ पर खाना लेकर आती हूं सबजी रोटिय और चावल बनाया है मैंने मीठे में भी कुछ बना कर लाती हूं ठीक है मा जल्दी से आ जाईए फिर सुमन फटा फट ड नब्बों में खाना पैक करती है और वही खाना आध्या माली ने और जतिन को परोस्ती है आहा अब प्रतिम ये ले भगो तेरी पहली रसोई का नेग अरे नहीं माजी ये पैसे आप अपने पास ही रखिये मुझे जब जरूरत पड़ेगी तब मैं आपसे पैसे मांग लू ठीक है जतिन और धन्यवाद माजी सदा स्वागन रहे और ऐसे ही हमें बढ़िया बढ़िया खाना बना कर खिलाती रहे क्यों जतिन बिटा हाँ मा और अध्या सच में मा भी इतना अच्छा खाना नहीं बनाती जितना के तुम बनाती हो अरे ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा ही ह ये बिल्कुल सच कह रहा है ये दोन तो मा के हाथ के खाने के दिवाने हो चुके हैं अब मैं आगे क्या करूंगे कैसे टिकूंगे इस गर में फिर आध्याबाद में ये सारी बाते अपने मा को कॉल करके बताती है अरे तुझे तो मैंने हजार बार कहा था कि खाना बनाना ले लेकिन नहीं वो खुद को बहुत होश्यार समझती थी ना अब देख कैसे तेरी होश्यारी तुझ पर भारी पड़ रही है दो भी कही कि अरे मा अब लेक्चर देने के बज़े मुझे इस मुसिबत का हल बता क्या करूं मैं मुझे अब खाना बनाना सीपना होगा लेकि तब तक आप रोजाना मुझे डबे लाकर दिया करोगी क्या मैं चुपके से ले लूँगे और आपके हाथ का बना हुआ खाना ही दोनों को खिलाओंगे ठीक है बेटी दे दूँगे लेकिन तु जल से जल खाना बनाना सीख ले अब तुने गलती कर दी है तो उसे अच्छ तरह से ठीक कर ले हा मा पक्का फिर सुमन रोजाना आथ्या को चुपके से डबा दे कर जाती है वही आथ्या रोजाना रोसोई में जाकर खाना बनाना सीखती रहती है ऐसे ही दस दिन बीच जाते हैं हेलो मा आश दसवा दिन है लेकिन अभी तक मैं अच्छे से खाना बनान सीख नहीं पाई हूँ अरे इसलिए मैं तुझे समझाती थी कि खाना बनाना सीख जा चार से पाच दिनों में खाना बनाना सीखना मुम्किन ही नहीं है तो अब मैं क्या करू मा कब तक आप यू रोजाना मुझे डबा देखकर जाओगे कभी किसी दिन किसी ने आपको देख या तो देख बेटे अब इस मुश्किल से बाहर निकलने का तेरे पास एक ही रास्ता है क्या मा सच्चाई का रास्ता अपने पती और अपनी सास को जाकर सारा सच बता दे क्या पर ये आप क्या बोल रही हो मा तो फिर अब और कितने पेंत्रे आजमाईगी तु इसे और कितने दिन चुपाने का इरादा है तेरा देख बेटे तुझे खाना बनाना सीखने के लिए बहुत वक्त लगेगा इसलिए आज तुझे सच तो बोलना ही होगा और इसी में तेरी भलाई है फिर ना चाते हुए आध्या अपनी मा की बात मानकर आखिर कर जतिन और मालिनी को ये सारी सच्चाई बता ही देती है कि उसे खाना बनाना नहीं आता और दस दिनों तक उन्होंने सुमन के हाथ का खाना खाया है क्या कितना बड़ा जूट और इन सब में तेरी मा भी शामिलती है नहीं माजी मा तो हमेशा ही इन सब के खिलाव थी और तो और जब आप दोनों रिष्टा पक्का करके गए थे तब भी उन्होंने मुझे दाटा था कि आखिर मैंने जूट क्यों बोला और आज उनके कहने पर ही मैं आप दोनों को सच बता रही हूँ मुझे कैसे भी करके इस गर के बहु बनना था इसलिए मैंने जूट बोला माजी देखो आध्या तुम अच्छी तरह से जानती हो कि मा की उमर हो चुकी है और वो अब रोसोई में जाकर गंटों तक खड़े रहकर खाना नहीं बना सकती अरे तुमें तो शादी से पहले सारा खाना बनाना सीख लेना चाहिए था और नहीं तो क्या ये तुने अच्छा नहीं किया बहु अरे तुने तो मुझे और मेरे बेटे का फसाया है लाने थे तुझ पर तुझे खाना बनाना नहीं आता अरे जब एट बहु खाना ही नहीं बना सकती तो वो अपनी घर ग्रहिस्ती को क्या खाक संभाल पाएगी क्या हाँ? माफ करूना माजी लेकिन मैं खाना बनाना सीखी रही हूँ रोजाना और दीरे दीरे ही सही लेकिन एक दिन में अच्छा खाना बनाना जरूर सिखूंगी मेरे खाने का स्वात भले ही थोड़ा उपर निचे होता है पर मैं खाना खाने लायक बनाती हूँ माजी अरे अब तो चाहा कर भी मैं तुझे अपने बेटे की जिंदगी से नहीं निकाल सकती तुकि अगर हमने ऐसा किया तो समाज में हमारी क्या इज़त रहे जाएगे अगर मेरा बस चलता ना तो तुझे अभी इसी वक्त में घर से निकाल देती कोई बात नहीं माँ अब जो हुआ सो हुआ मैं एक काम करता हूँ खाना बनाने के लिए एक नोकरानी रख लेता हूँ बही बहतर रहेगा पर ये नहीं नहीं नोकरानी वगेरा रखने के कोई जरुएत नहीं है पाल तुमें उसके पीछे खर्च क्यों कर रहे हो एक काम करो उतने ही पैसे तुम मुझे दे दिया करो मैं कह रही हूँ न उच्छी दिनों में मैं खाना बनाना सीख चाऊंगे मुझ पर विश्वास रखो लेकिन आध्या रहने दे बेटा जब ये कह रही है तो देखी लेते है लेकिन एक महिना बिटने के बाद भी आध्या ठीक से खाना बनाना सीख ही नहीं पाती और अब वही उसके हाथ का फीकिस वादवाला खाना खा खा कर मालीनी और जतिन बहुत परिशान हो जाते हैं एक महिना बिट चुका है लेकिन अभी तक इसने ठीक से खाना बनाना सीखा नहीं है पर ये केसी बाद कर रही हो माजी मैं रोजा ना इतनी मेहनत करके सीखती हू अरे कुछ भी नहीं सीखती तुम आध्या बस जाकर कुछ भी बनाकर चली आती हू तुमने बस हमें दिलासा दिया है कि तुम एक ना एक दिन खाना बनाना सीख कर हमें स्वाधिष्ट खाना दोगी लेकिन वो सब तो तब होगा ना जब तुम सच्चे दिल से कुछ सीखोगी ना जाने वग कोन सी मनहुस गड़ी थी जब मैंने अपने जटिन का रिष्टा इस मनहुस लड़ी के साथ पक्का किया हम्, आध्या को उन दोनों की बातों का कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि उसे अब पता था कि ये दोनों उसे चाकर भी घर से नहीं निकाल पाएंगे दूसरी तरफ जटिन के ऑफिस में प्रेरना नाम की एक काली लड़की काम किया करती है एक दिन, ऐसे ही वो उसके टिपिन में लाया हुआ खाना खा लेता है और वो जटिन को बहुत पसंदाता है ओहो, क्या खाना बना है यार, मजा ही आ गया प्रेरना, मुझे पता नहीं था, कि तुम इतना बढ़िया खाना बनाती हो शुक्रिया जटिन, खाओ न, और लो, शर्माओ मत मैं सुबे सुबे भरपेट नाश्टा करके आये हूँ इसलिए मुझे अभी इतनी भूग भी नहीं है शुक्रिया प्रेरना अग रोजाना जटिन प्रेरना के टिफिन में से थोड़ा-थोड़ा खाना खाता रहता है और इसी बहाने उन दोनों की दोस्ती और बढ़ जाती है अरे मेरी बेवी तो बहुत ही बेस्वात खाना बनाती है इसलिए मुझे घर पर कुछ भी खाने का मन ही नहीं करता प्रेरना वेसे तुम्हे कोई एतरास ना हो तो क्या तुम मेरे लिए कल से अलग टिफिन लेकर आया करोगी क्या मैं तुम्हे पैसे दे दूँगा पर प्लीज यार मेरे लिए लाउना टिफिन तुमारे हाथ का बना हुआ खाना किसी अमरित से कम नहीं है अरे पागल वागल हो गए हो क्या जतिन मैं तुमसे एक रुपेया भी नहीं लूँगी क्योंकि मैं तुमारी दोस्त हूँ और दोस्तों के लिए इतना तो कर ही सकते हैं ना तुम फिकर मत करो कल से मैं तुमारी लिए एक और टिफिन लाया करूंगी तुमारा बहुत बहुत शुक्रिया प्रेणा चलो मेरी खाने की चिंता तो मिड़ गई फिर उस दिन के बाद से प्रेणा अब रोजाना जदिन के लिए टिफिन लाया करती है और वो दोनों अपने लंच ब्रेक में एक साथ खाना खाकर खुब अच्छा समय बिताते हैं फिर एक रात अरे आध्या आज क्या बनाया है तुमने खाने में आज तो मैंने मटर पुलाव बनाया है जदिन जो एकदम बुरे बने हैं बिलकुल भी मत खाए इसे बेटा वरना तेरी तबियत भी खराब हो जाएगे जिसे खाना है खाए और जिसे नहीं खाना वो ना खाए मुझे उससे कोई फरक नहीं पड़ता इतना बोलकर आध्या वाह से चली जाती है फिर थोड़ी देर बाद में अच्छानक से जतिन का फोन बचता है प्रेर्ना ये कौन है अरे किसका फोन है आध्या इधर दिखाओ फोन हेलो आप्रेर्ना बस आ रहा हो में आ हाँ हाँ ठीक है फिर जतिन तयार होकर चला चाता है अब ये प्रेर्ना कौन है कुछ तो गड़बर है इसका फोन आते ही जतिन का चेरा एकदम चमक उठाता मुझे इसका पीछा करना होगा वरना मुझे कुछ भी पता नहीं चलेगा फिर आध्या जतिन का पीछा करती है और वो जतिन को प्रेर्ना के घर पर जाते हुए देखती है ये जतिन किसके घर में गया है कौन है ये प्रेर्ना और क्या है इन दोनों का रिष्टा मुझे खिड़की के पास चाकर देखना होगा फिर आध्या खिड़की के पास चाती है और वो देखती है कि जतिन और प्रेर्ना एक साथ बैटकर खाना खा रहे है और ये देखकर आध्या एकदम हेरान रहे जाती है अब आगे क्या होगा जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूले और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूले ये कहानी है मुंबई शेह के एक जानी माने बिजनेस टाइकॉन विराज की जो जिन्दगी में सिर्फ अपनी दादी और अपने काम से ही प्यार करता है विराज बिटा आ गया तु चल अब जल्दी से हाथ मू दोकर बेट जा और किशोर जल्दी से खाना भी लगा दे विराज बिटा मैंने तुम्हारे फेवरेट राजमा चावल बनाए है तुम्हें पहाडी राजमा बहुत पसंद है ना इसलिए मैंने खास हिमाचल से मंगबाए है दादी इनसे कहे दीजिये कि मुझसे बात ना करे और नाही मेरे लिए कुछ करे ये चाहे लाग कोशिशे क्यों ना कर ले लेकिन मेरे दिल में जगय कभी नहीं बना पाएगे नाही इनके सो कॉल्ड हस्बन मैं किशर भाया और बिंदिया के हाथ का बना ही खाना खाऊंगा अरे पर बेटा इतना केकर विराज फ्रेश होने के लिए अपने कम्रे की ओर चला जाता है तब ही उसकी सोतिली मा माली ने और पिता सुरेंद्र कहते है सुरेंद्र, मम्मी जी, कब तक ये ऐसे ही रहेगा इतने साल हो गए है लेकिन इसने तो मेरा आश तक स्विकार नहीं किया है अरे गुसा ओना और गमन दिखाना हमें भी आता है लेकिन यहाँ तो छोटे ही बड़ों को तेवर दिखा रहे है विराज की बढ़ती उमर देखकर मालीनी और सुरेंद्र एक सुबह दादी से कहते है अरे मा आपको नहीं लगता क्या यह विराज को अभी शादी कर लेनी चाहिए कब तक यह अकेला रहेगा हाँ ममी जी दिन रात बस काम काम और काम लाइफ में सिफ काम ही सब कुछ नहीं होता प्यार और रिष्टे भी होते है हाँ मा और वो हमारी बात कभी नहीं मानेगा लेकिन अगर आप उसे कहोगी तो वो शादी के लिए जरूर मानेगा प्लीज मा हाँ सुरेंद्र तुम और माली नी बिल्कुल सही कह रहे हो वो लड़का तो बस अपने में ही उलजा रहता है उसे भी अपनी जिंदगी में खुश रहने का और शादी करने का पूरा हक है मैं उसे इस बारे में जरूर बात करूंगे फिर रात में जब विराज घर पर आता है तब ही दादी उसे शादी के बारे में बात करती है क्या? शादी? हाँ विराज बेटा अरे अभी शादी नहीं करेगा तो क्या बुड़े ओने पर करेगा क्या? पगला कही का देख बेटा शादी करने से ही रिष्टे और खांदन आगे बढ़ते है इसलिए तो जल से जल शादी कर ले इससे पहले कि मैं चल बसू मुझे तेरी शादी का और तेरे बच्चों का सुक प्राप्ट करना है मुझे मेरे पुता-पुती के साथ खेलना है अरे चल बसेंगे आपके दुश्मन दादी और दादी अगर आपकी यही इच्चा है कि मैं शादी कर लो तो यही सही मैं शादी जरूर करूँगा क्या? सच में बेटा हाँ दादी आपकी खुशी के लिए मैं कुछ भी करने के लिए तयार हूँ आप जो भी लड़की दुणड़ोगे मैं उसी के साथ शादी करूँगा और मुझे अच्छे से पता है कि आपकी चोईस कभी खराब नहीं होती ठीक है बेटा मैं आज से ही लड़की दुणना शुरू करती हो और ठैंक्यू बेटा लविर दादी आपकी लिए कुछ भी लविर तू मेरे शेर पतर विराज के इस फेसले से सुरेंद्र और माली नी भी बहुत खुश हो जाते हैं और अब वो दोनों दादी के साथ मिलकर विराज के लिए लड़किया दुणना शुरू करते हैं ऐसे ही एक दिन पचानक से विराज की कमपनी में उहु नाम की एक गरिब लड़की आती है ए लड़की चल दफा हो जाए आसे ये एक बहुत बड़ी कमपनी है भाई साहब मुझे काम की सब जरूरत है मुझे इस कमपनी के मालिक से मिलना है फिलीज मिलने देजिये ना फिलीज भाई साहब मैं आपसे बिंती करती हूँ मैं बहुत अच्छे से काम करूंगी अरे गवार और सडक चाप लड़की इस एवन कमपनी में क्या काम करेगी तू कही और चली जा यहाँ पर तेरे जैसे अनपोडों के लिए कुछ भी नहीं रखा और नहीं तो क्या अरे शकल देखिये क्या अपनी आईने में बिल्ला क्रूप अफ कमपनीज में नोकरी चाहिए मैडम को कुहू पर सभी हसने लगते हैं और ये देखकर उसे बहुत ज्यादा शिर्मिनगी होती है फिर गार कुहू को धक्का मार कर उसे बाहर निकालता है लेकिन तभी कुहू सीधे जाकर विराज की बाहू में गिरती है अरे सर जी आप तुम को नो और सबने आपर ये क्या तमाशा लगा के रखा है अगर कोई हसा तो मैं उसे यहाँ से फायर कर दूँगा मुझे ऐसे एंप्लोईस बिल्कुल भी पसंद नहीं जिने दूसरे लोगों के इज़द करना ना आता हो सॉरी सर और तुम भी बुति अरे ऐसे लड़की को कोन धक्का मारता है तमीज नहीं है क्या तुझे पहले उसकी पुरी बात तो सुन लेता माफ कीजिए सर गलती हो गई सर जी आपका बहुत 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 थैंक्यू अरे मुझे किसे ने बताया ये इस कंपनी के कैंटिन में जो लड़की काम करती थी अब वो यहाँ पर नहीं आती इसलिए मैं यहाँ पर कैंटिन में काम मांगने आई हूँ फिले साब जी मुझे काम दे दीजिये न मेरी मा को दिल की बीमारी है और डाक्टर ने कहा है कि वो कुछ मेनों तक ही रोक सकते है इलाज के लिए वरना उसके बाद मा की जन खत्रे में भी जा सकती है फिले सर जी मुझे काम के बहुत ज़्यदर दरूरत है अच्छा ठीक है तुम ही आपर काम कर सकती हो वो भी अभी से इसी वक्त क्याँ? सच्ची? थैंकी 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 सो मच सर जी आपको बगवान हमेशा हमेशा खूश रखे आप और आपकी बीवी हमेशा तंदरूस्त रहे और आपको बहुत सारे प्यारे प्यारे बच्चे हो वोट नॉनसेंस जाओ काम पर लगो इडियट आई रे कुहो तू भी ना खुशी की मारे पागल हो जाती है जितना उनका नेक दिल है उतने ही वो सकत भी है चलो बाबा मैं फटा फट काम पर लग जाती हो वरना सर्जी तो मुझ पर पहले दिन ही बढ़क जाएंगे कुहो अब कैंटीन में काम करने लगती है फिर वो विराज के लिए कॉफी बना कर उसके कैबिन में आती है सर्जी क्या मैं अंदर आ सकती हूँ क्या हम कमिन देखिये सर्जी माना कि मैं गरीब हूँ लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है न कि आप मुझे कमीनी बोलो मैं कमीनी नहीं हूँ अरे वाबा कमीन कहा मैंने कमीनी नहीं कमीन मतलब अंदर आ सकती हो तुम ओ तेरी माफ करना है सर्जी वो मेरी इंगलीज थोड़ी कच्ची पक्की है न इसलिए कड़बड हो गई माफ करना ये लीजिए आह कुहो विराज को कॉफी सर्फ करने जाही रही होती है ये उतने में उसका पे टेबल से टकराता है और सारी कॉफी विराज की उपर गिर जाती है ओ शिट अरे ये क्या कर दिया तुमने कुहो आरे यू मैड अरे इसे कौन से सस्ते नेशे करती हो तुम जो इतना लड़खडाती रहती हो माफ करना सर्जी मेरा पे टकरा गया इस मन हूस टेबल से इस टेबल की तो ऐसी की तेसी हाँ सर्जी लाईए इसे आपके गपडे मुझे दे दीजिए मैं इने दोकर देती हूँ ये सारा कान मेरी वज़े से ही हुआ है ना लाईए इसे अरे रहने दो अभी मैं चेंज कर लूँगा लेकिन आइनदा से ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए और अगर हुई तो on the spot में तुमें काम से निकाल दूँगा मुझे एकदम डेडिकेटर और फुर्तिले लोग चाहिए तुम जैसे पागल नहीं इसलिए अपना ये पागल पन अपने घर पर छोड़ कर आया करो किके सर्जी आइनदा से ऐसा बिलकुल नहीं होगा नेबर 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 वट? ओ, कुछ नहीं अरे गदेडी तेरी इंगली सुनकर ही आदमी तुझे अभी काम से निकाल देगा चुपचप कटले यहाँ से फिर कुहुत तुरंत वहाँ से चली जाती है ये लड़की तो सच में पागल है दादी, सुरेंद्र और मालीनी तीनों एक लड़की को फाइनल करते है और उनका नाम एलिना होता है एलिना और उसके माता पिता अब विराज को देखने उसके घर आते है अरे वा विराज बेटा तुमारी कमपनी तो बहुत अच्छी और रेपिटेड कमपनी है मैं भी तुमारे साथ पार्टनर्शिप जरूर करूंगा उसी बहाने मेरी कमपनी का नाम भी बढ़ जाएगा जी, क्यों नहीं अंकल जी मेरी एलिना को तुम बड़े पसंद आये हो विराज बेटा वो इस शादी के लिए तयार है क्या तुम भी हो? तुमारा क्या कहना है? अं, वो आंटी हाँ बेटा, बोलो ना क्या हुआ विराज? तुमें अगर अपना डिसीजन लेने में ताइम चाहिए तुम ले सकते हो नहीं एलिना मैं भी इस शादी के लिए तयार हूँ और दादी आप लोग शादी की डेटा फिक्स कर सकते हो ठीके पुतर बदाई हो मैं कल ही पंडिजी को बुलाती हो और एक अच्छा सा मोहरत निकलवाती हो थांक्यू विराज मुझे अपनी वाइब के तोर पर चुनने के लिए योर विलकम एलिना अरे विराज बेटा तुम और एलिना एक दुसरे से अकेले में बाते कर सकते हो शर्माओ मत अरे नहीं आंटी अभी मुझे एक अरजेंट मिटिंग अटेंड करनी है तो मुझे निकलना चाहिए हम फिर कभी बात करेंगे लेकिन बेटा कोई बात नहीं मौम चलता है विराज अब मेरा फियान से बन चुका है इससे बड़ी बात और मेरे लिए क्या हो सकती है और विराज हम दोन तुमारे फ्री होने पर मिलेंगे तुमा भी जा सकते हो फिर विराज आधी में ही उठकर चला जाता है और फिर एक रात अच्चानक से तेज बारिश शुरू होती है और ऐसे में कुहू घर ही नहीं जा पाती और वो बारिश में भीग रही होती है हाई राम इस बारिश को भी आची आना ता क्या मुझे गर पर जल से जल पहुचना है वरना मा को दवाई देने में देर हो जाएगी वो गर पर अकेली जो ठेरी अरे ये तो कुहू है कुहू तुम यहापर क्या कर रही हो अभी तक गर नहीं गई क्या इसे बारिश में भीगने के मज़े मत लो बहुत भारी पड़ेगा तुम पर अबे ओई उल्लू के पट्टे उत्तिरी सारी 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 मैं आफिस के बार निकलते ही बूल गई कि आप मेरे सार्जी हो हाई मैं भी क्या बक्वास कर रही हू सारी सारी बहुत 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 सारी क्या अरे तुम क्या पागल काने से छुटी हो क्या जब देखा तब कुछ भी बोलती रहती हो अरे सारी जी वो में यहाँ पर फज गई हू मज़े नहीं ले रही कोई आटो भी नहीं मिल रहा गर पर मा भी अकेली ही है ना उनकी दवाई का भी समय होने आया है ओ गाड ठीके कोहो तुम्हें काम करो अंदर गाडी में आँ मैं तुम्हें चोड़ देता हूँ क्या हो? अरे नहीं सर जी मैं पूरी बेख चुकी हूँ तो फिर मैं कैसे आपकी इस चमचमाती हुई गाड़ी में आ सकती हूँ ना बाबा ना मुझ जैसी गरीब नाकारा लड़की आपकी इस अमिर कार में नहीं बेट सकती ओ फोकु हो ये तुम क्या बकवास कर रही हो और एसी कोई बात नहीं है मुसीबत के समय क्या गरीब और क्या आमिर अब ये फालतू की बाते बन करो और चुपचाप गाड़ी में बेट जाओ अब तुम इसे मेरा ओर्डर समझो या कुछ और I don't care लेकिन सर्जी I said better ठीक है फिर कुहू गाड़ी में बेटती है और विराज उसे उसके घर तक छोड़ता है और वैसे ही दिन बीटते जाते है और कुहू और विराज की वीच एक अंसुने रिष्टे की शुरुवात होती है लेकिन जब विराज के शादी का दिन आता है तब ही वो अच्छानक से कुहू को अपने कैबिन में बुलाता है और उसे कुछ पेपर्स देता है सर्जी ये कैसे कागज है ये कॉंट्रेक्ट मेरेज के पेपर्स एकुवो इन पर साइन करो कॉंट्रेक्ट मेरेज ये कागज किसी बाहर वाले को देने ही क्या अरे मेरी मा साइन को रहे इन पर देखो कुहू मैं तुमारे साथ एक सोधे का रिष्टा जोड रहा हूँ तुम्हें पेसों की जरूरत है ना हाँ सर जी मुझे मेरे बिमार मा का इलाज कराना है वो भी अच्छे से अच्छे डाक्टर के पास जाकर इसलिए मुझे डेरों पेसे लगेंगे हाँ तो कर लो मुझे से शादी ये शादी सिफ पाच महिनों के ही होगी जिसके बदले मैं तुम्हें पूरे पाच लाक रुपे दूँगा अब बताओ मन्जूर है तुम्हे क्या आपसे शादी लेकिन आपकी शादी तो आज है ना वो भी किसी और के साथ तुम उन सब के फिकर मत करो पर सर्जी आप तो कितने अमिर हो और उपर से एंसम भी पूरे शेर की लड़की आपके दिवानी है फिर आप मुझ जैसी गरीब लड़की के साथ शादी क्यों करना चाहते हो देखो कुहू तुम्हें सवाल जवाब करने है या पैसे चाहिए जल्दी सचो मेरे पास टाइम नहीं है नहीं नहीं सर्जी मुझे पैसों के बहुत जरूरत है मैं मैं ये शादी करने के लिए तयार हूँ जैसा आप कुहू वेरी गुट फिर कुहू उन कागजों पर साइन कर देती है और वहाँ बिर्ला मैंशन में सभी लोग दुल्ले का इंतदर कर रहे होते है और तभी विराज कॉंट्रेक मैरेज करके अपनी बीवी कुहू के साथ घर पोहुशता है उन दोनों के गले में वर्मालाई देखकर सभी लोग हेरान रह जाते है अब इस कहानी में आगे क्या होगा और आखिर विराज ने उस गरीब लड़की के साथ सोदे की शादी क्यों की मिलेंगे सारे सवालों के जवाब हमारे अगले भाग में जानने के लिए हमारा अगला भाग देखना ना भूले और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन दबाना ना भूले